जिला पंचायत सभागृह में विद्युत वितरण कंपनी के अंतर्गत ऋण राहत योजना के कार्यक्रम का आयोजन क्षेत्रीय विधायक डॉक्टर सीता शरण शर्मा के मुख्य आतिथ्य में हुआ। कोरोना काल के दौरान लॉकडाउन की कठिन परिस्थितियों में आम आदमी का जीवन काफी प्रभावित हुआ था। आर्थिक स्थिति डगमगा गई थी। कोरोना काल के में स्थगित की गई विद्युत बिल की राशि का भुगतान करने में सामान्य उपभोक्ताओं को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था। जन सामान्य की इसी परेशानी को ध्यान में रखते हुए आम विद्युत उपभोक्ताओं को राहत देने की दृष्टि से प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घरेलू कनेक्शन पर 31 अगस्त 2020 की स्थिति में स्थगित की राशि को माफ करने का निर्णय लिया। जिन उपभोक्ताओं ने समाधान योजना 2020-21 के अंतर्गत स्थगित राशि के विरुद्ध भुगतान किए हैं, उन्हें भी आगामी दिनों में समायोजित कर राहत देने का निर्णय लिया है। इस योजना में नर्मदापुरम को चौहत्तर करोड़ की राहत प्रदान की गई है। कार्यक्रम में विधायक सीता शरण शर्मा द्वारा उपभोक्ताओं को बिजली के बिलों में राहत योजना 2022 के तहत प्रमाण पत्र आवंटित किए गए। विधायक डॉक्टर शर्मा ने अपने उद्बोधन में बताया कि मध्य प्रदेश सरकार किस तरह सौर ऊर्जा से बिजली का उत्पादन कर रही है, लगभग इक्यावन सौ मेगावाट सौर ऊर्जा से प्राप्त कर रही है। साथ ही उन्होंने बिजली की उपयोगिता के बारे में भी बताया कि किस तरह बिजली हमारे जीवन में अति आवश्यक है और हमें बिजली की बचत करनी चाहिए। नर्मदापुरम की जनता की ओर से ऐतिहासिक फैसले पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का आभार माना। कार्यक्रम में मुख्य रूप से भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्य समिति सदस्य राकेश यादव, तैराकी संघ के प्रदेश अध्यक्ष, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता पीयूष शर्मा, विधायक प्रतिनिधि अंश राय, जिले के भारतीय जनता पार्टी उपाध्यक्ष राजेश तिवारी समेत बिजली विभाग के महाप्रबंधक बीबीएस परिहार सहित बिजली विभाग के कर्मचारी, किसान, व्यापारी व उपभोक्ता उपस्थित रहे। नर्मदापुरम से हिना अली की रिपोर्ट।